samsung mobile में ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग कैसे चालू करें? हेलो दोस्तों, स्वागत है फिर से एक न्यू वीडियो में। इस वीडियो के अंदर मैं आपको batane wala hu, अगर आप सैमसंग का फ़ोन इस्तेमाल करते हैं तो सैमसंग के मोबाइल में जो है ऑटोमेटिक कॉल रिकॉर्डिंग चालू करना चाहते हैं, जैसे कि कोई भी आपको कॉल करे तो कॉल रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाए, तो इस वीडियो को आप बिल्कुल ध्यान से देखिए। इस वीडियो के अंदर मैं आप सभी को इसी के बारे में batane wala hu. तो दोस्तों चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो सैमसंग के फ़ोन में ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग चालू करना काफ़ी आसान है। चलिए मैं आपको बताता हूं आप कैसे जो है सैमसंग के फ़ोन में ऑटोमेटिकली कॉल रिकॉर्डिंग को चालू कर सकते हैं। सबसे पहले आपको क्या करना है, यहां पर डायलर वाले पेज को खोल लेना है, जहां से आप कॉल लगाते हैं इसको ओपन कर लीजिए। ओपन करते ही आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आपको मिल जाएगा। अब आपको यहाँ पे क्या करना है, यहाँ पर आपको ऊपर में एक थ्री लाइन का बटन मिलेगा, आपको इस पर क्लिक करना है और सेटिंग वाले बटन पे क्लिक कर देना है। सेटिंग वाले बटन पे आप जैसे ही क्लिक कर देते हैं तो यहाँ पे आपको एक रिकॉर्ड कॉल्स का ऑप्शन मिलेगा, आपको इस रिकॉर्ड कॉल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करना है। जैसे ही रिकॉर्ड कॉल्स वाले ऑप्शन पे क्लिक करते हैं तो आपके सामने चार ऑप्शन आ जाता है। तो चलिए मैं आपको बताता हूँ यहाँ पर कौन सा ऑप्शन को चालू करने से आपका कॉल ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा। सबसे पहले यहाँ पे है auto call recording, आप जैसे कि यहाँ पे देख सकते हैं ऑटो रिकॉर्ड कॉल्स, आपको इसको चालू करना है। यहाँ पे क्या होता है, इसको चालू करने से जो भी कॉल आएगा वो ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड हो जाएगा, आपको कॉल रिकॉर्डिंग चालू करने की जरूरत नहीं है। इसके बाद ऊपर में आता है यहाँ पर शो नोटिफिकेशन आफ्टर रिकॉर्डिंग, इसे अगर ऑन कर देते हैं ना तो यहाँ पे क्या होता है, कॉल रिकॉर्डिंग अगर जैसे ही खत्म हो जाता है, कॉल जैसे ही कटेगा तो ऊपर में यहाँ पे नोटिफिकेशन में आ जाएगा कि कॉल रिकॉर्डिंग हो चुका है। इसी के साथ यहाँ पे रिकॉर्ड कॉल्स का ऑप्शन दिया जाता है, तो यहाँ पर आपने जो भी कॉल पे बात किया है उसका रिकॉर्डिंग यहाँ पर देखने को मिल जाएगा। तो इस तरीके से जो है आप जैसे ही कॉल आएगा ना तो आपका कॉल ऑटोमेटिकली रिकॉर्ड होना स्टार्ट हो जाएगा और इस तरीके से आप सैमसंग के फ़ोन में कॉल रिकॉर्डिंग ऑटोमेटिकली चालू कर सकते हैं। वीडियो कैसा लगा कमेंट में जरूर से बताइएगा, वीडियो को लाइक करना, साथ ही इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें।